उत्राखंड की शक्तिशाली माता, मा दीवा देवी माता दीवा देवी को रक्षक देवी के रूप में माना जाता है कहा जाता है कि जब एक बार गोर्खाओं ने उत्राखंड को अपने अधीन कर लिया था तब माता दीवा ने एक पुजारी के सपने में आकर एक रहस्मई जगा दिखाई जिसके बाद जब पुजारी जी वहां गए तो उन्हें वहां पर एक गुफा दिखाई दी उसके बाद जब भी गोरखाओं का आकर्मन होता था तो सभी गाओं के लोग वहाँ पर छिप जाते थे और कहा जाता है कि माता गोरखाओं से युद्ध करके उनको परास्त कर देती थी जिसके बाद से माता का दिव्य मंदिर यहां इस्थापित हुआ माता का ये दिव्य और अलोकिक मंदिर पौडी गड़वाल के ग्राम पटी खाटली में इस्तित है मंदिर से जुड़े बहुत सारे रहसे हैं जो आज तक सुलजे नहीं है इस मंदिर में एक ऐसा पत्थर है जिसे जिस भी दिशा में करें उस दिशा में बारिश होने लगती है मंदिर में दर्शन करने का समय सूरी उदय से पहले है कहा जाता है कि मा के दर्शन सूरी उदय के बाद नहीं किये जाते एक विचितर बात यहां भी है कि मंदिर के चारो और पाई जाने वाले पेड़ों को अगर काटा या उन पे कोई पत्तर फेका जाए तो उनसे खून जैसा तरल पदार्थ निकलता है पेड़ों के पीछे की कहानी यह है कि सभी पेड़ मनुष्य थे जो एक श्राप के कारण पेड़ बन गए मानिता है कि आज भी दीवा मा कभी कभी सफेद बालो वाली औरत के रूप में तर्शन देती है जो भी भक्त मा के इस दर्वार में सच्ची श्रक्ठावा आस्था के साथ आते हैं मा उनकी मनोकामना को अवश्य पून करती है जै हो माता दीवा देवी आपकी